Meerut महानगर 18 लाख की आबादी का शहर है, जिसमें तीन मेडिकल कॉलेज, लगभग 240 प्राइवेट Hospital और लगभग 3000 डॉक्टर यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं। आज हम बात करेंगे Meerut महानगर के पाँच प्रमुख मल्टी स्पेशलिटी Hospital के बारे में। तो शुरू करते हैं नंबर पाँच से। तो दोस्तों, पाँच नंबर पर jaswant Rai speciality hospital है। ये Hospital 111 बेड का है, जिसमें 50 बेड आईसीयू, सीसीयू, एनआईसीयू और इमरजेंसी के हैं। Hospital में एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, पैथोलॉजी लैब के साथ ब्लड बैंक और कैथ लैब की सुविधा उपलब्ध है। Hospital में गवर्नमेंट पैनल में E C H S, C G H S के साथ U P P C L, साथ ही 35 प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस के पैनल भी उपलब्ध हैं। jaswant Rai hospital में नामचीन डॉक्टर राजीव अग्रवाल के साथ एक अच्छे विशेषज्ञ डॉक्टर की टीम उपलब्ध है। साथ ही Hospital में अपना ऑक्सीजन प्लांट लगाया हुआ है। Hospital में कुल 350 एम्प्लॉय हैं। बात करते हैं नंबर चार। नंबर चार KMC hospital. KMC hospital की स्थापना 2006 में की गई थी, जो कि अभी 500 बेड में स्वीकृत है, जिसमें क्रिटिकल केयर बेड यानी सीसीयू, आईसीयू, एनआईसीयू, इमरजेंसी बेड की संख्या 100 है। साथ ही KMC hospital एनएबीएच में एंट्री लेवल कंप्लीट कर चुका है। सुविधाओं की बात करें तो KMC hospital में टोटल सात ओटी हैं, जिनमें तीन मॉडुलर ओटी हैं। साथ ही रेडियोलॉजी में MRI, CT scan, ultrasound, x-ray, blood bank, cardiac procedure के साथ कैथ लैब भी उपलब्ध है तथा फिजियोथेरेपी सेंटर, पैथोलॉजी आदि की सुविधा उपलब्ध है। KMC hospital में गवर्नमेंट पैनल जैसे C G H S, E C H S, Ayushman Bharat Yojana, B S N L, U P P C L, U P police के साथ 20 से अधिक प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस के पैनल उपलब्ध हैं। KMC hospital में कैंसर रोग के लिए एडवांस मशीन अवेलेबल हैं, जिसमें रेडियोथेरेपी मशीन, कीमोथेरेपी, साथ ही कैंसर विशेषज्ञ doctor B N Satpathy, doctor Anshul Bansal, doctor Nidhi Agarwal तथा डॉक्टर मनोज पाल हैं। KMC hospital में अपना ऑक्सीजन प्लांट लगाया हुआ है। साथ ही KMC hospital में 600 से अधिक एम्प्लॉय कार्य करते हैं। तीन नंबर पर nutema hospital. Nutema hospital की स्थापना 2017 में हुई थी, जो कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा 150 बेड के साथ मान्यता प्राप्त है, जिसमें 40 बेड में आईसीयू, सीसीयू और इमरजेंसी सुविधा उपलब्ध है। Hospital एनएबीएच एंट्री लेवल हो चुकी है। Hospital में एडवांस मशीन के साथ आईसीयू, एनआईसीयू में हाई फ्रिक्वेंसी वेंटिलेटर के साथ ही छः मॉड्यूलर ओटी हैं। nutema hospital में कैथ लैब, ब्लड बैंक की सुविधा के साथ रेडियोलॉजी में CT, x-ray, ultrasound, echo, HBRO scan की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। nutema hospital में कोई भी गवर्नमेंट पैनल नहीं है। वहीं प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस पैनल की संख्या 19 है। हॉस-, nutema hospital में Meerut के विशेषज्ञ डॉक्टर्स की शानदार टीम मौजूद है, जिसमें डॉक्टर रोहित काम्बोज, शालीन शर्मा, Amit Upadhyay, H K Dogra doctor हैं। वहीं गुर्दा रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संदीप गर्ग की मौजूदगी hospital को चार चाँद लगा देती है। 14 जुलाई 2018 से वर्तमान तक 104 लोगों को सफल गुर्दा प्रत्यारोपित करने का रिकॉर्ड बनाया गया है। वहीं hospital में अपना खुद का ऑक्सीजन प्लांट है, साथ ही एम्प्लॉय की संख्या 750 है। नंबर दो पर आते हैं lokpriya hospital। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में स्थापित यह hospital एक सौ पचानवे बेड में अप्रूव्ड है, जिसमें से बयासी बेड क्रिटिकल केयर में आते हैं, यानी बयासी bed surgical, ICU, CCU, RICU, MICU और एनआईसीयू तथा एनएबीएच एंट्री लेवल कंप्लीट है। आगे और सुविधाओं की बात करें तो hospital में आठ मॉड्यूलर ओटी के साथ कैथ लैब की सुविधा है। साथ ही MRI, CT scan, dialysis, path lab, pharmacy के साथ एंडोस्कोपी, ब्रोंकोस्कोपी, ईईजी, एनसीवी और टीएमटी की सुविधा भी है और ब्लड बैंक अभी प्रोसेस में है तथा रेस्पिरेटरी आईसीयू भी अवेलेबल है। lokpriya hospital में गवर्नमेंट पैनल जैसे आयुष्मान भारत, दीनदयाल उपाध्याय योजना, ECHS, CGHS, CAPF के साथ यूपीपीसीएल और बीएसएनएल जैसे पैनल भी उपलब्ध हैं और चौंतीस प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस पैनल भी उपलब्ध हैं। इसके अलावा अलग अलग बीमारियों के विशेषज्ञ डॉक्टर्स की hospital में बेहतरीन टीम है, जिसमें neurology, cardiology, gastro, uro, nephro, physician और पीडिया शामिल हैं। इसके अलावा कॉकलर इम्प्लांट सर्जरी पात्र पेशेंट्स के लिए फ्री की जाती है। Hospital में लगभग 500 एम्प्लॉय काम करते हैं। नंबर एक पर आते हैं aanand hospital। एक मल्टी स्पेशलिटी hospital है जो कि वर्ष 2007 में संचालित हुआ था, जिसे 225 बेड में स्वीकृत किया गया। इस hospital में क्रिटिकल केयर फैसिलिटी यानी ICU, MICU, ICCU, PICU, HDU में बयासी बेड हैं। सभी आधुनिक सुविधाओं से लैस aanand hospital NABH entry level complete कर चुका है। सुविधाओं में hospital में कुल बारह ओटी हैं, जिनमें से तीन मॉडुलर ओटी हैं। साथ ही cath lab, blood bank, MRI, CT scan, ultrasound, ECG, NCV, physiotherapy centre, path lab आदि सुविधाओं उपलब्ध हैं। aanand hospital में गवर्नमेंट पैनल में CGHS, ECHS, railway, BSNL, UP police, Ayushman panel के साथ तेईस प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस पैनल उपलब्ध हैं। Hospital में विशेषज्ञ डॉक्टर्स की एक बड़ी टीम मौजूद है, जैसे कार्डियोलॉजी में डॉक्टर विनीत बंसल, हरिमोहन शर्मा और डॉक्टर अशोक कुमार गुप्ता हैं।
वहीं न्यूरोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, यूरोलॉजी में भी बेहतरीन डॉक्टर्स उपलब्ध हैं। पीडिया में डॉक्टर विनीत सक्सेना हैं, जो कि ऑल इंडिया पीडियाट्रिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं। साथ ही लीवर ट्रांसप्लांट भी जल्दी ही aanand hospital में शुरू होने जा रहा है। स्माइल स्माइल ट्रेन एनजीओ है जो कि यूएसए बेस्ड है तथा इसकी शाखाएं दुनिया के बहुत से देशों में हैं। इस एनजीओ ने aanand hospital के साथ कोलैबोरेशन किया हुआ है, जो कि कटे होठ, कटे तालू, टेढ़े मेढ़े दांत तथा स्पीच थेरेपी के ऑपरेशन फ्री में करते हैं। वर्ष 2008 से वर्ष 2022 तक लगभग 14,000 से अधिक ऑपरेशन यानी सर्जरी फ्री की जा चुकी हैं। साथ ही आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट के director doctor V S Singh हैं। Hospital में अपना ऑक्सीजन प्लांट लगाया हुआ है तथा Hospitals में एम्प्लॉय की संख्या 600 से अधिक है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।